नमस्कार फ्रेंड्स, साइट ट्रेडिंग टीप चैनल में आप सभी का स्वागत है, आज हम एजुकेशनल परपस से एक स्टॉक की चर्शा करेंगे, इस स्टॉक में इन्वेस्मेंट करने से पहले आप अपना एनलाइसिस और अपने फाइनेंशल एडवाईजर से जरूर ए इन्वेस्मेंट करने का डिसिजन लिजेगा, इस्टॉक का नाम है इरेडा, इंडियन रिनीवेबल एनर्जी डेवलपेंट एजन्सी लिम्टेड, अब इस कंपनी के बारे में हम बात करेंगे, इस कंपनी का क्वार्टर टू का रियल्ट, हाली में पेस किया है, कंपनी ने 10 अक्टूबर को अपना रियल्ट पेस किया है, क्वार्टर टू में इनका रियल्ट भी बहुत ही बहतरीन आया है, कंपनी के नेट इंटरेस्ट रेट में 52% की तेजी है, प्रोफिट 36% से भी ज्यादा हुई है, फिर भी ये स्टॉक लगतार गिरते जा रहा है, यानि अप रिखा जाए तो PSV सेक्टर के लगभग सारे स्टॉक्स गिर रहे हैं, इसलिए इस स्टॉक में भी ग्राउट हो रही है, अब हम इरेडा के बिजनेस मोडल के बारे में बात करेंगे कंपनी क्या करती है, या कंपनी भी IARFC यानि इंडियन रेल्वे फाइनेंस कार्परिशन की तरह काम करता है, इरेडा और IRFC में डिफरेंस इतना है कि IRFC वंली गौर्णमेंट कंपनी के साथ डिल करता है, यानि उनको फण प्रवाइड करता है, इरेडा गौर्णमेंट सेक्टर के कंपनी को फण प्रवाइड करता है, और साथ में ट्राइबेट सेक्टर के कंपनी क को भी एक फंट प्रवाइड करता है जो भी कंपनी रिर्नेव वन एनर्जि के लिए काम करता है इनके लिए प्रवाइड करता है इसे स्टोक में काफ़ी हैपी पोटेंसियल है इसे स्टोक में जब आधर गिरावट हो तो उस जहAl. हम नंगा प्रत्रप्राट को अपर्शनिटीस समझ के इस में इंबेस्पेंट करने का बहुती बहुत रिफेटरी इनर्जी का वह और हम पिल्फील नहीं कर पा रहा है यानि है जैं चेँट में 10-15 पर्षेंट भी पुरन नहीं कर पार रहे हैं डिमांड काफी है लेकिन सप्लाई हम नहीं कर पार रहा है और मार्केट डिमांड एंड सप्लाई के उपर काम करता है गौर्नमेंट का फोकस भी रिवन्योबल एनरजी के उपर है और यह स्टॉक आने वाले समय में बहुत ही इसे स्टोक में promoters holding 75% public holding 22.63% FIH 2.02% और DIAH 0.35% यानि यह स्टोक आने वाले समय में बेहतरिन कर सकता है promoters का holding इतना अच्छा है यानि हम अनुमार लगा सकते हैं कि यह आने वाले समय में बहुत बेहतरिन रिटर्ण्स मरा कर दे सकता है friends अगर यह मेरा वीडियो पसंद आए तो दिल से लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को जाजाज सब्सक्राइब कीजिए thank you